कि अलेक्टर को जो मेमरेटम दिया गया है SGPI के और से तो क्या निमान है आप लोग होगी आज कि अजये SGPI की जानिप से हमें जिला अधिकारी अरंगाबद इनको निवेदन दिया किराडपुरे के मुद्दे को लेकर, किराडपुरे के मुद्दे के अंदर जो हमने चार्पास के इंदर study किया है, और जो findings हमारे सामने हैं को हम सामने रखकर एक निवेदन तयार किया जिसके अंदर हमने जो मांग किया है पहली मांग ये है कि ये इतनी बड़ी घटना भी है जिसकी वज़े से पूरा शहर परिशान हुआ खास करके किरालपुरे की अवाम बहुत ज्यादा परिशान हुई है किरालपुरे की अवाम जो पीसफुल ही जो है तो माइटर को खतम करने के लिए बहुत कोशिश किये उन्होंने इतनी तकलीफ चाहिए कि आज भी जो है तो वहाँ पर एक तनाव का माहुल है और किरालपुरे के अंदर आज भी जो है तो खौप का डर का माहुल है तो ऐसे माहुल का जो वज़ा ब बाजी नहीं बलके उन्होंने भड़काओ घोश्नाबाजी कि इसके अंदर मुस्लिम समाज को लेके अपशब्द का इस्तिमाल किया जिसके यह अपशब्द का इने के बाद ही जो है तो वहाँ पर कुछ लोग आए उन्होंने जो तो उनके साथ में उच्जद बहस किये दो गट का जगडा जो बैताया जा रहा है यह दो गट कौन से तो यह दो गट यह है यह और उसके अलावा जो पहले तीन लोग आयते हैं वहाँ पर जो लोगों ने समझा बुजा कर उनको जब वापस बेजा तो यह तीन लोग वापस जाकर इमिजट तीस-चैलिस लोगों का एक जो गुरूप लेके आए यह गुरूप कहा है आच यह किसकी बोलने पर आया है यहाँ पर एक ऐसे भी इविडन्स मिल रहे है कि रात में दस बज़े के करीब दस बज़े के करीब यह तीस-चैलिस लोगों का जो गुरूप है यह आजार चौक पर पहले से ही खड़ा मतलब आप सोचे यह प्री प्लाइन जो एक किया हुआ दंगा है तो यह प्री प्लाइन दंगे में यह तीच-चैलिस लोगों को कोन भेजा कहा से यह लोग आए इनके इनको जो एतो अगुवाई कोन कर रहे हैं इनके इनके पीछे कौन से संगटन है कौन से पॉलिटिकल प दो घंटे एक बजे से लेके तीन बजे तक लोगों ने जो है तो पॉलिस से ही डिमांड कर रहे थे हों कि वो जो 40-50 लोग आए उनके उपर कालुनी कारवाई करें उनको जो है तो जो है तो जेल के अंदर बंद करें बोलके यह डिमांड वहा के लोगों का दो घंटे तक पॉलिस के पास ही था लेकिन उसके बाद में हम देखेंगे जब वाइलेंस हुआ जब गाड़िया जलाई गई गाड़िया जलाने के वक्त में कोई एक अधिगारी भी उनको रोकने के लिए सामने नहीं आए दो घंटे के अंदर तो एक बहुत बड़ा बल जो है तो निर्देश है धंगे को कंट्रोल करने के लिए फाइरिंग करने के लिए ये गाड़ियन को पूरी तरह तोड़ा गया इसको पुछला गया ये तोड़ने की वज़े से ही दो मासून लोगों की जान गई है उसके अंदर सबसे पहली मुनीर साहब है उनको तो किलियर मालूम है अपने पोलिस की गोली से लगने से जो तो इनका इंतिकाल हुआ है अब इनका जो मौत हुई है इनकी मौत के उपर अभी तक किसी ने जवाबदारी नहीं है इनकी अभी तक किसी ने ये नहीं कहा कि मुनीर साहब जो बेकुसूर है इनका जो इंतिकाल हुआ है इनको जो दिलाएंगे मुनिर साथ की फैमिली को जो है तो कमपंसेशन मौज़ा दिलाएंगे और उनको जो है तो इनसाफ दिलाएंगे बुलके अभी तक कोई कही पर भी बात नहीं हो रही ना मीडिया वाले इस पर बात कर रहे है ना कही पर कोई बात कर रही है साथ ही साथ वो जो चाहे वो तीन मज़े तक सववा तीन मज़े तक घर के गेट पे खड़ा हुआ है राममंदीर से निचे अनस मज़ित के वाजू में लगके बिल्कुल रोड पर वो बच्चे का घर है तो सिर्फ समीर ऐसा अकेला नहीं खड़ा था अपने घरों के बाहर में खड़े वे थे अपने घर की फिकर कोई करता है बच्चों की फिकर करता है अपने घरदार की फिकर कोई भी करता है वो फिकर के अंदर हमारे गली महले में क्या हो रहा बोलके देखने के लिए घरों के बाहर लोग खड़े वे तो यह वो कहना कि यह बहुत बड़ा मौप आया यह बिल्कु बनाने के लिए मॉप आता है उस वक्त किसी ने सवाल नहीं किया ये MLMP बनाने के वास्ते मॉप किदर से आया करके किराड़पुरे के अंदर जो गुंजान एकदम मोस्ट पॉपुलेशन आभिदी वाला इलाखा है वहाँ पर पाँच मिनट के अंदर हजारों लोग जमना कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन इसको गलत तरीके से किराड़पुरे की अवाम को बदनाम किया जा रहा है जिसकी वज़े से महले के अंदर एक नाराजगी फैली र किराड़पुरों की अवाम ने बहुत बहुत भैत्रीन तरीके से मामुले को ज्यादा बड़ने नहीं दिया इन्होंने अमन और सुकून को कायम करने में जितना बड़ा योगदान की अवाम का है किसी का नहीं है हमारे देखने में यह आया है कि रात भर इतना वाइलेंस होने के बाद इतना डिस्टब होने के बाद भी दूसरे दिन राम नौमी के दिन भी वहाँ पे गुट गुट बना कर जो है तो 50 लोगों का गुट, 100 लोगों को गुट यह बना कर दिन भर वहाँ पे नारे बाजी की शहेर की शांतता को बनाए रखने के लिए पुलिस परशासन का जो है तो मदद करने के वास्ते अपने कारोबार को बंद किया आज भी अपनी दुकाने वो जो है तो पीछे-पीछे करके जो है तो दुकाने चला रही है सामने इफतार का मार्किट है ये सब सच्चाया है ये सच्चाया होनी चाहिए इसके लिए हमने Collector थाप से मान किये के इसके अंदर Judiciary Incidentally होनी चाहिए और ये पूरा सच्च जो है तो लोगों के सामने आना चाहिए और जो असली गुनागार है उनको सक्त सजा मिलना चाहिए हम कोई भी वाइलेंस करने वाले और कोई भी गुना करने वाले को कभी भी हम फिवर नहीं करेंगे हम कहते हैं उनको जो तो सक्त से सक्त कारवाई होनी चाहिए लेकिन इविडन्स की कमी की बुनियाद पर इसके इसके बोलने की बुनियाद पर बेखुसूरों को सताया ना जाए ये भी हमने जो तो उनसे डिमांड किया है अगर ये नहीं होता है तो SDPI आने वाले वक्तों में नियाएले का सपोर्ट लेंगी हम कोट जाएंगे कोट से इंसाफ लेंगे हर मामले के अंदर हम कोट से इंसाफ की गोहर लगाएंगे